हेलो फ्रेंड्स, Allmartz में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को SBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ SBSCRIBE कर लीजिए और Notification BELL को ज़रूर से दबाइएगा, जिससे आपको लेटेस्ट कंपनीज के videos की जानकारी सबसे पहले मिल सके। आज हम लोग फ्रेंड्स share market की एक ट्रेडिंग कंपनी के बारे में जानने वाले हैं। इस कंपनी का नाम हो गया आपका Dolat Investments Limited। इस कंपनी की शुरुआत 24 फरवरी 1983 को हुई थी और इसका जो मेन ऑफिस है वो वीरा देसाई रोड अंधेरी में, जो कि मुंबई में पड़ता है, वहाँ पे स्थित है। तो बात करें इसके बिजनेस एरिया की, जैसे कि मैंने आपको बताया ये इन्वेस्टमेंट एंड ट्रेडिंग कंपनी है। इस कंपनी का इनकम जनरेट करने का सोर्स हो गया आपका शेयर्स हो गया एंड सिक्योरिटीज हो गया, उसको बेच के ये अपना इनकम जनरेट करती है, या म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्टमेंट करके जनरेट करती है इनकम को, डिविडेंड से भी जनरेट करती है अपने इनकम को, और साथ साथ कमोडिटीज के ट्रेडिंग से भी जनरेट होता है इसका इनकम। देख सकते हैं 2009 में इस कंपनी ने लिक्विड रिसोर्स में इन्वेस्ट किया था और बाद में डिविडेंड के तौर पर इसे प्रॉफिट जो जनरेट हुआ उसे फिर से री इन्वेस्ट किया share market में। तो चलिए जान लेते हैं इसका मार्केट कैप क्या है। अभी 1887.60 करोड़ का मार्केट कैप चल रहा है अभी इसका। कुछ प्रीवियस डाटास को भी एनालिसिस किया जाए, जैसे कि यहाँ मार्च 2016 में नेट प्रॉफिट देख सकते हैं 3.02 करोड़ का जनरेट किया है। मार्च 2017 में 1.35 करोड़ का जनरेट किया नेट प्रॉफिट, और मार्च 2018 में देख सकते हैं बहुत ही भयंकर इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है इसमें 31.20 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया था। मार्च 2019 में भी देख सकते हैं 50.58 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया था और मार्च 2020 में 71.05 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है। तो देख सकते हैं हर साल नेट प्रॉफिट इसमें इंक्रीमेंट अच्छा खासा हुआ है, खास करके पिछले तीन सालों से तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखा रही है। इस कंपनी के कुछ डाउन साइड भी है, जैसा कि देख सकते हैं पिछले तीन सालों से इसने प्रॉफिट ग्रोथ 1.94% का ही दिया है, जो कि काफ़ी कम है। और इस कंपनी के ऊपर जो कॉन्टीजेंसीज आती हैं वो भी इंक्रीज हो चुके हैं 162.83% तक, तो ये थोड़ा डिमेरिट दिखा रहा है इस कंपनी के ऊपर। लेकिन और भी बहुत सारी अच्छी बातें हैं, देख सकते हैं यहाँ पे आरओई को इसने अच्छा खासा तीन साल से मेंटेन करते आ रहा है 37.08% पे। बेसिकली आरओए से हमें ये पता चलता है कि कंपनी कितना प्रॉफिट जनरेट कर पाया है अपने टोटल एसेट को यूज़ करते हुए। तो इस प्रकार आरओए को निकालना चाहे तो net income divided by total asset कीजिएगा तो आपको आरओए मिल जाएगा। आरओई को भी देख सकते हैं अच्छा खासा इसने मेंटेन किया है 38.12% पे, और इसके साथ साथ आरओसीई को 57.69% पे मेंटेन भी करते आ रहा है पिछले तीन सालों से। फोर्ब्स के द्वारा जो कंपनी की लिस्ट निकाले गए थे बेस्ट अंडर ए बिलियन की लिस्ट में इस कंपनी को रखा गया है, तो अच्छी बात है इसके लिए। तो चलिए इसके पैरामीटर्स के बारे में हम लोग जान लेते हैं। नंबर ऑफ शेयर्स यहाँ पे 17.60 करोड़ पे है। पीई रेशियो हो गया आपका 12.87 पे और पीबी रेशियो हो गया आपका 5.19 पे। फेस वैल्यू रुपीस वन पे है। डिविडेंड यील्ड इसमें 0.09% का दे रहा है ये। बुक वैल्यू इसका 20.67 रुपीस पे है। इस कंपनी का ऑपरेटिंग रेवेन्यू देखा जाए तो 87.38 करोड़ का है। अर्निंग पर शेयर हो गया आपका 8.34 रुपीज़ पे।
सेल्स ग्रोथ अभी निगेटिव में चल रहा है minus twenty four point four three percent का, लेकिन आर ओ ई देख सकते हैं thirty eight point three seven percent का दिया है और आर ओ सी इसका fifty three point one five percent पे चल रहा है। Profit growth forty point four seven percent पे चल रहा है अभी। तो चलिए देखते हैं इसका Share Market में किस तरह का परफॉर्मेंस दिखा रहा अभी है। जैसे कि अभी इसका प्राइस one hundred five point eight zero rupees पे चल रहा है और डे का रेंज देख सकते हैं one hundred four point one zero rupees से लेके वन हंड्रेड टेन रुपीज़ के बीच में मूव कर रहा था। अगर इसका 52 वीक हाई एंड लो का रेंज देखा जाए तो 41.80 रुपीज़ का इसने लो बनाया था और 116.40 रुपीज़ का इसने हाई बनाया अभी तक। इसका वॉल्यूम अभी six lakh fifty five thousand के अप्रॉक्स में अवेलेबल है और यहाँ से देख सकते हैं स्ट्रेंथ काफ़ी ज़्यादा दिखा रहा है इस कंपनी का। यहाँ पे एक गौर करने वाली बात है कि एक मंथ के अंदर में देख सकते हैं ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा इसका स्टॉक गेन कर लिया प्राइस को। तो चलिए इसका चार्ट का परफॉर्मेंस देखते हैं हम लोग। जैसा कि वन ईयर के चार्ट से आप देख सकते हैं यहाँ पे 20 जुलाई 2020 को एक साल पहले इसका प्राइस 52 रुपीस के अप्रॉक्स में था और उसके बाद ये देख सकते हैं अप एंड डाउन होते हुए इसका प्राइस अभी भी बहुत ही भयंकर तरीके से इंक्रीमेंट हो गया। यहाँ से इंक्रीमेंट होना शुरू हुआ था ये 6 जुलाई 2021 को देख सकते हैं इसका प्राइस सिर्फ सेवेंटी सिक्स रुपीज़ पे था और अचानक से इसने देख सकते हैं बूम हुआ है और बूम होकर ये पहुंच चुका है वन हंड्रेड फोर्टीन रुपीज़ तक। ये जो अचानक से बढ़ा है ना प्राइस इसका, इसी की वजह से ये सेबी की नज़र में आ गया है, क्योंकि इसका कारण पता नहीं चल रहा है कि एग्जैक्टली क्यों बढ़ा है। और उसके बाद फिर से इसका प्राइस फॉल डाउन होकर one hundred five point eight zero rupees पे पहुंच चुका है। चलिए ओवरऑल परफॉर्मेंस देखते हैं इसका। ये देखिए फ्रेंड्स, ज़्यादा पुरानी कंपनी नहीं है, अगस्त 21, 2019 को ये देख सकते हैं इसका प्राइस सिर्फ थर्टी एट रुपीज़ पे था और उसके बाद से देख सकते हैं बहुत ही भयंकर इसने अच्छा खासा इंक्रीमेंट दिखाया है और इंक्रीमेंट दिखा के ये थर्टीन अक्टूबर 2019 को एटी वन रुपीज़ के अप्रॉक्स में पहुंच चुका था, लेकिन उसके बाद से फिर से अच्छा खासा इसमें फॉल डाउन देखने को मिल रहा है। तो देखा जाए तो अभी ऑल टाइम हाई पे चल रहा है ये स्टॉक का प्राइस। अभी थोड़ा सा इसका प्राइस करेक्शन होना चाहिए क्योंकि अभी ऑल टाइम हाई पे चल रहा है और ये अभी इंट्रिंसिक वैल्यू भी यहाँ पे सपोर्ट नहीं कर रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं आप करंट प्राइस बहुत ही ज़्यादा इंट्रिंसिक वैल्यू से है, तो इसलिए इसका प्राइस थोड़ा सा करेक्शन होना बहुत ज़रूरी है। अभी इस स्टॉक का रैंक 719 पे है और स्टॉक की वॉलेटिलिटी देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा हाई है, 3.35 के मल्टीपल में चल रही है। अगर इसके मैक्सिमम रिटर्न की बात किया जाए तो 151.01% का दिया है इसने और वन ईयर का रिटर्न देख सकते हैं यहाँ से 102.49% का जनरेट किया है इसने। चलिए इसका फाइनेंशियल देख लेते हैं हम लोग किस तरह से इसने परफॉर्म किया एक साल में। जैसा कि मार्च 2020 में देख सकते हैं 44 का इसने सेल्स जनरेट किया है और 21 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है, जो कि अच्छी बात है। जून 2020 में 42 करोड़ का सेल्स जनरेट किया था इसने और नेट प्रॉफिट यहाँ पे 21 करोड़ का हुआ है। और सितंबर 2020 में 52 करोड़ का सेल्स जनरेट किया है और नेट प्रॉफिट यहाँ पे फिर से इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है, 24 करोड़ का हो गया है। दिसंबर 2020 में 69 करोड़ का सेल्स जनरेट किया है इसने और 37 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है। और मार्च 2021 में देख सकते हैं 100 करोड़ का सेल्स जनरेट किया है इसने और 63 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया था। तो देखा जाए तो हर क्वार्टर में इसने नेट प्रॉफिट अच्छा खासा जनरेट किया है। अगर इस कंपनी के पिछले साल के नेट सेल्स से कंपैरिजन किया जाए तो 291.49% का इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है, तो बहुत ही कमाल किया है इसने एक साल में। तो चलिए इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देख लेते हैं हम लोग। जैसे कि टोटल प्रमोटर्स होल्डिंग देख सकते हैं 74.49% पे है और उसके बाद से ये तीनों देख सकते हैं म्यूचुअल फंड हो गया, अदर डोमेस्टिक हो गया या फॉरेन इंस्टीट्यूशनल हो गया, ये सारे 0% पे है। उसके बाद से आपका रिटेल एंड अदर पार्टीज आता है जो कि 25.51% पे दिखा रहा है।
इसमें से रिटेल इन्वेस्टर्स हो गए आपके 12.42% पे और अदर पार्टीज हो गए आपका 13.09% पे। चलिए एक नज़र इसके इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट पे भी देख लेते हैं हम लोग। जैसा कि पहले आपको बताया इंट्रिंसिक वैल्यू यहाँ पे करंट प्राइस बहुत ही ज़्यादा बताया जा रहा है, तो थोड़ा सा करेक्शन होना जरूरी है इसके प्राइस में। रिटर्न वर्सेस एफडी से अच्छा रिटर्न जनरेट किया यहाँ पे दिखा रहा है। डिविडेंड रिटर्न आपको पहले ही बताया कुछ खास नहीं है यहाँ पे। Entry point good to consider किया जा रहा है, लेकिन मेरे हिसाब से अभी कंसीडर नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस स्टॉक को लेके वेट एंड वॉच का अप्रोच रखिए। स्टॉक दमदार है नो डाउट, लेकिन अभी हाई प्राइस पे मिल रहा है आपको। लो प्राइस होने दीजिए तब इसके ऊपर दाव लगाइएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि अभी ये एएसएम लिस्ट में भी आ रहा है, देख सकते हैं रेड फ्लैग जोन में भी फाउंड हो रहा है। एएसएम का अगर फुल फॉर्म देखा जाए तो एडिशनल सर्विलियंस मेजर्स बोला जाता है, जो कि सेबी लगाती है। जब भी उसको लगता है कि कोई स्टॉक अचानक से बढ़ गया है तो उसके ऊपर सेबी इस तरह का एएसएम या जीएसएम लगाती है। ठीक है, ये एक्चुअली इन्वेस्टर्स के भलाई के लिए होता है ताकि आप इन्वेस्टर्स गलत स्टॉक को पिक ना करें। सो फ्रेंड्स, इस स्टॉक को ध्यान रखिएगा क्योंकि स्टॉक अच्छा है, इसका फंडामेंटल्स भी अच्छा है, लेकिन अभी प्राइस अप होने के वजह से थोड़ा सा ये डाउट हो रहा है इस स्टॉक को लेके, इसलिए अभी इसका वेट एंड वॉच का अप्रोच रखिए इस स्टॉक को लेके। कोई भी इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेने से पहले खुद भी रिसर्च कीजिएगा या तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, जाने से पहले लाइक शेयर एंड कमेंट के साथ फॉलो जरूर करें चैनल को।